डियर स्टूडेंट्स, हम लोग यहाँ पर शुद्ध गतिकी पढ़ रहे हैं और शुद्ध गतिकी में अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ लिया है वो विस्थापन, किसी कण के द्वारा तय की गई दूरी, उसका वेग, चाल और त्वरण के बारे में पढ़ लिया है। इनको आपस में अगर हमें रिलेट करना हो, इनके आपस में संबंध देखने हो, कई बार होता है हमें बताया जाता है कि कोई एक कण किसी एक प्रारंभिक चाल u से चलना प्रारंभ करता है और कुछ समय t तक एक नियत त्वरण a के साथ वो चलते हुए एक अंतिम वेग v प्राप्त करता है और ऐसा करने में उसने मान लो s विस्थापन तय कर लिया है। तो ये जो पैरामीटर्स हैं, जो भी हम शुद्ध गतिकी में पढ़ते हैं, उन सभी पैरामीटर्स को आपस में रिलेट करने के लिए कुछ समीकरण होते हैं जिनको हम गति के समीकरण कहते हैं, जिनकी सहायता से हमें न्यूमेरिकल्स को या किसी एक स्थिति को समझ करके प्रश्न को हल करने में सहायता मिलती है। गति के समीकरण मुख्यतया तीन हैं, जिसमें पहला समीकरण प्रारंभिक वेग u, अंतिम वेग v और त्वरण को समय के साथ रिलेट करता है। दूसरे समीकरण को देखें अगर, तो ये विस्थापन, प्रारंभिक वेग, समय और त्वरण को आपस में रिलेट करता है। और गति का जो तीसरा समीकरण है वो अंतिम वेग, प्रारंभिक वेग, त्वरण और विस्थापन को आपस में रिलेट करता है। इन समीकरणों के प्रयोग करके हम किसी भी प्रश्न को हल करेंगे और कौन सा समीकरण हमें प्रयोग में लाना है ये इस बात पर निर्भर करता है कि प्रश्न में क्या-क्या पैरामीटर्स, क्या-क्या चीजें हमें गिवन है। इन वैक्टर्स में हमें, इन समीकरणों में सॉरी, हमें याद रखना है कि त्वरण जो है नियत रहना चाहिए, तभी ये समीकरण हम प्रयोग कर सकते हैं। त्वरण धनात्मक या ऋणात्मक कुछ भी हो सकता है, ये प्रश्न में आपको बताया जाएगा। प्रश्न उसी के अनुसार हम त्वरण का मान चिन्ह सहित हम इन समीकरणों में रखेंगे। S विस्थापन है, U प्रारंभिक वेग है, V अंतिम वेग है और T क्या है, समय है। यहां पर हमें दिखाई दे रहा है ये सारी जो राशियां हैं समय को छोड़ करके ये सारी की सारी राशियां कैसी हैं, सदिश राशियां हैं। तो ये एक तरीके से सदिश राशियों में आपस में संबंध भी बता रहा है। हमारे गति के द्वितीय समीकरण को s is equals to U T plus half A T square को हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, s is equals to U plus half A T, इसमें से t हमने कॉमन ले लिया है। ऐसा करने से हमें क्या दिखाई देगा, s is equals to, यहां से 2 मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर तो two U plus A T by two into T, और ऐसा करने के बाद हमें यहां पर टू you को अगर हम स्प्लिट कर दें u plus you में, तो बच्चों हमें पता है एक u के साथ अगर हम ए टी ले लेंगे तो हमारा ये गति का पहला समीकरण आ जाएगा, v is equals to हमें पता है u plus A T होता है, तो एक u के साथ अगर ए टी ले लेंगे तो v मिल जाएगा। और इससे हमें हमारा जो गति का दूसरा समीकरण है कुछ, कुछ इस प्रकार भी दिखाई देगा, प्रारंभिक वेग प्लस अंतिम वेग बाई टू, इससे हमें औसत वेग प्राप्त हो जाएगा। तो इसका मतलब यह है कि जब कण एक नियत त्वरण से चल रहा हो, उसका प्रारंभिक वेग और अंतिम वेग और कितनी देर तक वो चला है, समय पता हो, तो हम विस्थापन इस फार्मूले से भी निकाल सकते हैं। ये फार्मूला हमारे जो मुख्य समीकरण है वहाँ से निरूपित किया गया है, तो इसको एज अ शॉर्टकट अगर हम याद रखें कुछ प्रश्नों के लिए तो ठीक है, अन्यथा हमारा वो जो गति के तीन समीकरण है उन्हीं के प्रयोग से किसी भी प्रश्न को हम हल कर सकते हैं। जो ये हमारा गति का दूसरा समीकरण है, ये विस्थापन को निकलवाता है प्रारंभिक वेग, त्वरण और समय जब हमें पता हो उसके सापेक्ष। इसी समीकरण को अगर हमें अंतिम वेग के रूप में लिखना हो, मतलब प्रारंभिक वेग की जगह पर हम चाहते हैं कि अंतिम वेग आए, तो अंतिम वेग आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर प्लस की जगह पर माइनस साइन आ जाएगा, कुछ इस प्रकार। इसी समीकरण को आगे बढ़ाएँ अगर हम, तो s बराबर u plus v by two into T है। हम यहाँ पर अगर हम चाहते हैं प्रारंभिक वेग को हटाना, प्रारंभिक वेग को हम हटाना चाहते हैं, तो u की जगह हम v equals to u plus A T के समीकरण से u की जगह पर हम v minus A T लिख दें, v minus A T. तो यहाँ से स्टूडेंट्स हमें ये दिखाई देगा, ये आ जाएगा v, v minus A T plus v, तो यहाँ पर हो जाएगा two v minus A T by two, इसको हल करेंगे तो v minus A T by two हमें दिखाई देगा, और t को अगर अंदर मल्टीप्लाई कर ले तो v t minus half A T square आ जाएगा। तो गति का जो द्वितीय समीकरण है विस्थापन का, ये इसका दूसरा रूप है, जिसमें प्रारंभिक वेग की जगह पर क्या आ जाएगा, अंतिम वेग, और प्लस साइन की जगह पर माइनस साइन आ जाएगा। इसी प्रोसेस में आगे बढ़े, हमारे गति के तीन समीकरण तो हमें पता है ही है और वो हमें याद रखने चाहिए बच्चों। उसी के साथ साथ हमें एक ये इस विशेष समीकरण निकल करके आएगा, ये भी हमें याद रखना चाहिए। तो कुल मिलाकर के इसको भी जोड़ करके हम ये कह सकते हैं कि गति के हमारे चार समीकरण हो जाएँगे, जिनकी सहायता से हम किसी भी प्रश्न को हल कर सकते हैं। इसको प्रश्न के रूप में यहाँ पर लिया गया है, इसको हल कर लेते हैं। कहा जा रहा है यदि कण का प्रारंभिक वेग u तथा नियत त्वरण है तो nth second में कण का विस्थापन क्या होगा, n वे सेकंड में कण का विस्थापन क्या होगा। एक होता है जैसे किसी कण ने चलना प्रारंभ किया और उसने कुछ डिस्टेंस तीन सेकंड में तय की। मान लो ए बिंदु से चल करके बी तक जाने में कण को लगा कुल समय टी बराबर तीन सेकंड, तो तीन सेकंड समापन पर वो कण इस बी स्थिति पर होगा। अगर हम देखें कि कण दो सेकंड पर कहाँ पर था, तो मान लो ये वो स्थिति है जहाँ पर टी बराबर दो सेकंड पूरे हुए और कण इस जगह पर था, तो सी बिंदु से इस बी बिंदु तक जाने में दो सेकंड पूरे हो चुके हैं और तीसरा सेकंड प्रारंभ हो गया होगा और बी पर आकर के तीसरा सेकंड पूरा हो गया। तो ये जो सी से बी तक की दूरी है, ये दूरी तय की गई है तीसरे सेकंड में।
ए से बी जाने में कुल विस्थापन हुआ है तीन सेकंड में, लेकिन अगर हम तीसरे सेकंड का विस्थापन देखें तो सी से बी ये विस्थापन जो है, ये विस्थापन है हमारा तीसरे सेकंड का। तो इसी तरीके से अगर हमें एनवे सेकंड का विस्थापन पता करना है तो पहले हमें एन सेकंड का विस्थापन पता करना पड़ेगा और फिर हमें विस्थापन एन माइनस वन सेकंड का पता करना पड़ेगा। और अगर हम इस विस्थापन में से एन माइनस वन सेकंड के विस्थापन को घटा देंगे तो हमें विस्थापन मिल जाएगा एन वे सेकंड का, और वही हमें यहां पर ज्ञात करना है। ठीक है, हम अपने गति के समीकरणों का, उन जो समीकरण हमें पता है उनका हम प्रयोग करेंगे। चूंकि विस्थापन की बात कह रहा है तो गति का हम दूसरा समीकरण प्रयोग में लाएंगे। तो एक बार इसको क्लियर कर लें, फिर आगे बढ़ते हैं। ऐसा हम मान लें कि एक ये विस्थापन है, एन सेकंड में विस्थापन ए से बी तक है और प्रारंभिक वेग हमें पता है यू है और त्वरण क्या है ए। तो हम विस्थापन का समीकरण प्रयोग करें। हमें पता है विस्थापन का समीकरण s बराबर होता है ut plus half A T square. इसमें विस्थापन है xn कह दें, प्रारंभिक वेग u है, समय कितना है n second है, plus half A N square. ये हमारा समीकरण नंबर वन हो गया। अब अगर हम n minus one second के लिए देखें, यहां पर समय कितना लगा है n second. अगर हम बात करें विस्थापन n minus one second का, तो समय कितना है n minus one का, और वो कण यहां कहीं तक पहुंचा होगा सी बिंदु तक। तो हम यहां तक दूसरी स्थिति के लिए लिखें, विस्थापन कितना है अपना x n minus one is equal to प्रारंभिक वेग तो वही है u, समय कितना है n minus one plus half A n minus one का होल स्क्वायर। ये समीकरण नंबर दो हो गया। अब हमें पता करना है एन वे सेकंड का, एन एथ सेकंड का विस्थापन क्या है। तो सी से बी ये है विस्थापन एन एथ सेकंड का, तो x n th, x n th हम लिख सकते हैं x n minus x n minus one से, और जब हम इसको घटाएंगे तो हमें दिखाई देगा, इसको एक बार ओपन करना पड़ेगा, U n plus half A N square, ये तो हमें पहले समीकरण से मिल जाएगा, माइनस, इसको जरा ओपन करके ब्रैकेट के अंदर लिख लें, तो U n minus U plus half A N square plus A by two, इसको ब्रैकेट को ओपन करने पर बच्चों N square plus one minus two N मिलेगा, और इसको हमें गुणा करना है ए, ए बाई टू से, तो पहला पद आ जाएगा ए एन स्क्वायर बटे दो, और दूसरे पद में ए बाई टू का वन से हम जब गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा ए बाई टू, और फिर ए बाई टू का गुणा हम करेंगे माइनस टू एन से तो हमें माइनस ए एन मिल जाएगा।
अब हम देखें, जब ये ब्रैकेट हटेगा तो ब्रैकेट हटने पर यू एन से ये यू एन कट जाएगा और हाफ़ ए एन स्क्वायर से हाफ़ ए एन स्क्वायर कट जाएगा। बचेगा क्या हमारे पास? माइनस माइनस ये प्लस हो जाएगा यू और ए एन माइनस का है, जब माइनस मल्टीप्लाई होगा तो प्लस का ए एन बचेगा और माइनस का ए बाई टू। और इसमें से अगर हम u plus इसमें से ए बाई टू कॉमन ले लें तो यहाँ बचेगा टू एन माइनस वन। ये है विस्थापन एक्स एनथ, मतलब एनवे सेकेंड में कण के विस्थापन का फार्मूला। और इस समीकरण को हम अपने गति के समीकरणों में से चौथे समीकरण की तरीके से प्रयोग करें। बस ध्यान ये रखना है, इस फार्मूले की सहायता से हमें कण का विस्थापन मिलेगा किसी एनवे सेकंड में, जैसे चौथे सेकंड में या तीसरे सेकंड में, तीन सेकंड नहीं तीसरे सेकंड में या पाँचवें सेकंड, आठवें सेकंड, जिस सेकंड का भी हमें विस्थापन पता करना है एन की जगह पर हमें उसका मान रखना पड़ेगा। जैसे अगर हमें चौथे सेकंड का विस्थापन पता करना है तो एन की जगह पर चार रखना पड़ेगा। कण ने अगर चलना प्रारंभ किया है विराम से तो यू का मान प्रारंभिक वेग शून्य हो जाएगा। जो भी त्वरण का मान है वो यहाँ पर हम त्वरण का मान रखेंगे और हम इस समीकरण का प्रयोग करके किसी एक विशेष सेकंड में कण के द्वारा तय किया गया विस्थापन ज्ञात कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक प्रश्न लिया गया है, इसमें यह कह रहा है एक कण विराम से विराम से चलना प्रारंभ कर रहा है, इसका मतलब उसका जो प्रारंभिक वेग है वो क्या है, शून्य है। विराम से चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर के नियत त्वरण से, तो त्वरण का मान दे रखा है चार मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर से गति आरंभ करता है। तो हमें कुछ चीजें ज्ञात करनी है। पहला क्या है, दो सेकंड में तय की गई दूरी। मतलब यह है कण अगर विराम से चलना प्रारंभ करता है किसी एक नियत त्वरण से तो वो त्वरण की दिशा में ही आगे बढ़ेगा हमेशा, तो इसका मतलब वो एक ही दिशा में चलता चला जाएगा। तो कण के द्वारा तय की गई दूरी और उसका विस्थापन समान होगा। तो पहले पार्ट को हल करने के लिए तो हम गति का दूसरा समीकरण प्रयोग कर लें। मतलब इसके लिए s is equal to U T plus half A T square. विस्थापन हमें पता करना है, u का मान हमें दे रखा है शून्य प्लस त्वरण का मान है चार और समय दो सेकंड है तो दो सेकंड का स्क्वायर करेंगे तो चार आ जाएगा और यहाँ से हमें दिखाई दे जाएगा आठ मीटर। यानी कि कण विराम से एक नियत त्वरण के साथ अगर चलेगा तो दो सेकंड में वो आठ मीटर की दूरी तय करेगा। अब हमसे पूछा जा रहा है दूसरे सेकंड में तय की गई दूरी, मतलब एक विशेष सेकंड में तय की गई दूरी। तो अब उसके लिए हम फार्मूला लगाएँगे x एस एन एनवे सेकंड में चली गई दूरी is equal to U plus half A two N minus one, यही अपना फार्मूला है। यू प्रारंभिक वेग शून्य दे रखा है, हाफ त्वरण का मान है चार, दो दूसरे सेकंड में तय की गई दूरी निकालनी है तो एन की जगह पर हमें दो रखना पड़ेगा, माइनस एक। तो हम देखेंगे तो हमें दिखाई देगा दो, चार माइनस एक, तीन, यानी कि छह मीटर। इसका मतलब यह है कि कण ने दो सेकंड में कुल दूरी तो आठ मीटर की तय की है, लेकिन दूसरे सेकंड में तय की गई दूरी कितनी है? छह मीटर है। तो पहले सेकंड में उसने दो मीटर की दूरी तय की होगी। इस तरीके से प्रश्नों को हम हल कर सकते हैं। अगले प्रश्न पर आ जाए बच्चों, यहाँ पर दिया हुआ है यदि एक कण नियत त्वरण के साथ गति करना आरंभ कर, करता है तो समय टी नॉट पर इसका वेग 50 मीटर प्रति सेकंड है। अगले तीन सेकंड बाद इसका वेग पंचानवे मीटर पर सेकंड हो जाता है। मतलब तीन सेकंड पर वेग में परिवर्तन दे रखा है 50 से लेकर के पंचानवे का। तो इसकी सहायता से हम त्वरण का मान ज्ञात कर सकते हैं। समय टी नॉट से दो सेकंड पहले का हमें वेग ज्ञात करना है। मतलब कहने का यह है कि अगर हमें पता हो कि किसी एक समय टी नॉट पर कण का वेग 50 मीटर प्रति सेकंड था और इसके तीन सेकंड के बाद कण का वेग पंचानवे मीटर प्रति सेकंड हो गया है, इसका मतलब वेग में जो परिवर्तन हुआ है वो हमें दिखाई दे रहा है तीन सेकंड पर। तो अगर हम यहाँ से टी नॉट से लेकर के अगले तीन सेकंड के लिए देखें, इस चीज का अध्ययन करें, तो ये हो जाएगा प्रारंभिक वेग और ये हो जाएगा अंतिम वेग और समय तीन सेकंड का लगा है। तो स्टूडेंट्स हम त्वरण का मान ज्ञात कर सकते हैं। इसको हम कह दें अगर बी सी, तो बी से सी तक अगर हम गति का अध्ययन करें बी से सी के लिए और प्रथम समीकरण का प्रयोग करें v is equal to U plus A T, अंतिम वेग है पंचानवे, प्रारंभिक वेग 50 प्लस त्वरण हमें नहीं पता है, समय तीन सेकंड, तो उससे हमें त्वरण का मान पता चल जाएगा पंचानवे माइनस पचास बटे तीन, ये आ जाएगा पंद्रह मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। यह है त्वरण का मान। अब हमसे ये कहा जा रहा है प्रश्न में टी नॉट के दो सेकंड पहले, मतलब टी नॉट माइनस टू पर कण का वेग क्या रहा होगा, वेग बिंदु ए पर, यह पता करना है। मतलब बी से टी नॉट से दो सेकंड पहले, ये समयांतराल दो सेकंड का है, दो सेकंड पहले हमें कण का वेग पता करना है। तो अब हम क्या करें कि अगर हमें त्वरण पता चल गया है और वो त्वरण क्या है, नियत है, तो अब हम ए से बी के लिए वापस से गति का पहला समीकरण का प्रयोग करें। ए से बी गति का पहला समीकरण है v is equal to U plus A T. V है अंतिम वेग, तो ए से बी जाने में अंतिम वेग ये हो जाएगा 50 मीटर प्रति सेकंड, 50 प्रारंभिक वेग हो जाएगा जो ए बिंदु पर वेग है वी ए। हमें पता करना है त्वरण का मान हमने निकाला है 15 और ए से बी का समांतराल कितना है दो सेकंड का, तो यहाँ से हमें वी ए का मान पता लग जाएगा 50 माइनस तीस यानी कि 20 मीटर प्रति सेकंड। इसका मतलब है इस क्षण टी नॉट के दो सेकंड पहले कण का वेग 20 मीटर प्रति सेकंड रहा होगा। और वैसे भी बता दें स्टूडेंट्स, अगर एक बार हमें त्वरण का मान पता चल जाए और वो नियत हो, तो त्वरण का मतलब होता है, जैसे लिखा है 15 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, इसका मतलब है 15 मीटर प्रति सेकंड वेग बढ़ेगा हर एक सेकंड पर। तो यहाँ पर वेग अगर 50 है तो एक सेकंड के बाद 15 बढ़ेगा, 65 हो जाएगा, फिर एक सेकंड के बाद बढ़ेगा 80 हो जाएगा, फिर एक सेकंड के बाद 15 बढ़ेगा, 95 हो जाएगा। ऐसा ही अगर इसके पीछे आएँगे तो हर एक सेकंड पर वेग 15 कम होगा, तो 50 में से 15 कम कर दो 35, और 35 में से 15 कम कर दो 20, तो इसका मतलब दो सेकंड के पहले का वेग हम ऐसे भी गणना कर सकते थे 20 होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला प्रश्न ये दिया हुआ है बच्चों, इसमें कह रहा है यदि एक कण विराम से नियत त्वरण से गति करना प्रारंभ करे, विराम से और नियत त्वरण, तो प्रथम पाँच सेकंड में तय की गई दूरी S1, मतलब पहले पाँच सेकंड में तय की गई दूरी कितनी है, ये पाँच सेकंड का समय अंतराल है, वो S1 है, तथा अगले पाँच सेकंड में तय की गई दूरी S2 हो, तो S1 और S2 का अनुपात ज्ञात करना है। कण ने विराम से चलना प्रारंभ किया था, तो पहले पाँच सेकंड में उसके द्वारा तय की गई दूरी अगर निकालनी हो तो हम विस्थापन का अपना समीकरण प्रयोग कर लें, मतलब गति का दूसरा समीकरण। हमें पता है x बराबर U T plus half A T square होता है, x विस्थापन कहते हैं। तो पहले पाँच सेकंड में तय की गई दूरी क्या है, S1, S1 प्रारंभिक वेग शून्य है तो उसको जीरो ले लिया, प्लस हाफ ए टी दे रखा है पाँच सेकंड का, पाँच का स्क्वायर, ये S1 का मान आ जाएगा। इसी प्रकार अगर हमें B से C में चली गई दूरी S2 ये पता करनी है, तो हम B पर वेग या तो पता करें और फिर यहाँ से B से C तक विस्थापन का समीकरण लगाएँ, और उस विस्थापन के समीकरण में जो प्रारंभिक वेग होगा वो जो B बिंदु पर हमने वेग निकाला होगा वो होगा। या फिर हम ये काम करें कि वापस से A से लेकर के अब C तक का कुल गति का अध्ययन करें और इसमें चली गई कुल दूरी हो जाएगी S1 plus S two, कण का कुल विस्थापन का परिमाण कितना है S1 plus S two, और समय कितना लगेगा 10 सेकंड का। अगर ये चली गई कुल दूरी हम निकाल करके S1 का मान घटा देंगे तो हमें S2 मिल जाएगा। हम ये भी कर सकते हैं। तो वापस से अगर हम A से C के लिए अध्ययन करें पूरी गति का, तो चली गई कुल दूरी S1 plus S two बराबर u मतलब यहाँ का प्रारंभिक वेग शून्य प्लस हाफ़ ए, समय बस जुड़ जाएगा और पाँच पाँच दस हो जाएगा और यहाँ पर दस का स्क्वायर आ जाएगा। तो यहाँ से एस वन का मान हम रख दें पच्चीस बटे दो ए प्लस एस टू बराबर यहाँ पर आ जाएगा ए बटे दो सौ। अगर हम एस टू का मान ज्ञात करें यहाँ से तो एस टू का मान आ जाएगा ए बटे दो कॉमन लेकर के, ए बटे दो कॉमन ले लें तो यहाँ से आ जाएगा सौ और ये ए बटे दो कॉमन लेकर के यहाँ से पच्चीस इसमें घट जाएगा तो ये आ जाएगा ए बटे दो गुणे पचहत्तर। ये एस टू का मान है। अब अगर हम एस वन और एस टू का अनुपात देखें तो ये लिखा है ए बटे दो गुणे पच्चीस। तो एस वन अनुपात एस टू हमें दिखाई देगा एक अनुपात तीन का है। इसका मतलब यह है कि कण जब प्रारंभिक वेग शून्य से चल रहा है एक नियत त्वरण के साथ, तो पहले टी समय में अगर चली गई दूरी, क्योंकि ये दोनों समयांतराल समान है, तो पहले टी समय में चली गई दूरी और फिर अगले टी सेकंड में चली गई दूरी का अनुपात हमेशा एक अनुपात तीन होगा। इसी का अगर एक जनरल फॉर्म देखें, जनरल फॉर्म बच्चों ये आपको याद रखना चाहिए कि किसी कण ने अगर प्रारंभिक वेग शून्य के साथ और एक नियत त्वरण के साथ चलना प्रारंभ किया है तो पहले टी समयांतराल में चली गई दूरी अगर एस है तो अगले उतने ही समयांतराल में चली गई दूरी इसकी तीन गुनी होगी, अगले उतने ही समयांतराल में चली गई दूरी पाँच गुनी होगी, अगले उतने ही समयांतराल में चली गई दूरी सात गुनी होगी, फिर अगले उतने ही समयांतराल में चली गई दूरी नौ गुनी होगी, जो कि पहले समयांतराल में चली गई दूरी है उसके। तो इन समान समयांतरालों में चली गई दूरियों के अनुपात क्रमशः एक अनुपात तीन, अनुपात पाँच, अनुपात सात, अनुपात नौ, अनुपात ग्यारह, अनुपात तेरह एंड सो ऑन, इस तरीके से होते चले जाएँगे। और ये रिजल्ट अगर हमें याद रहा तो आगे भी हमें बहुत सारी चीजों को समझने में हेल्प करेगा। कंडीशन बस याद रखनी है, प्रारंभिक वेग शून्य होना चाहिए और त्वरण नियत होना चाहिए। तो समान समयांतरालों में चली गई दूरियों के अनुपात क्रमशः एक अनुपात तीन, अनुपात पाँच, अनुपात सात, अनुपात नौ इस तरीके से आगे मिलते चले जाएँगे। अगला प्रश्न है, यदि एक कण प्रारंभिक वेग u तथा नियत त्वरण a से गति आरंभ करे तो इसका अंतिम वेग v हो, तो यात्रा के मध्य बिंदु पर इसका वेग क्या रहा होगा? प्रश्न में यह दे रखा है कि जो त्वरण है वो नियत है, प्रारंभिक वेग u है और अंतिम वेग v है। हमें मध्य बिंदु का वेग पता करना है। प्रारंभिक वेग, अंतिम वेग, दूरी, त्वरण, गति का अर्थात हमें तीसरा समीकरण का प्रयोग करना पड़ेगा।
मान लें इस बिंदु ए से कण चलना प्रारंभ करता है और बी तक पहुँचता है, और ऐसे में इसने जो कुल दूरी तय की है वो क्या है, एस। प्रारंभिक वेग यहाँ पर यू था, अंतिम वेग वी है, दूरी एस, त्वरण क्या है, नियत त्वरण है ए। तो हम गति का समीकरण ए से बी के लिए लगाएँ, we square बराबर you square, हमें पता है we square बराबर U square plus two A S होता है। अगर यू को हम इस तरफ ले आए बाईं तरफ, तो हम ये देख पाएँगे V square minus U square बराबर टू ए एस, और इससे हम त्वरण का मान ज्ञात कर पाएँगे। त्वरण का मान आ जाएगा V square minus U square बटे टू ए। अब अगर हमें सी बिंदु का वेग पता करना है, जिसको हमने we not कह दिया है, तो अब हम फिर से गति का समीकरण, यही तीसरा समीकरण प्रयोग, प्रयोग में लाएँ, लेकिन ए से सी के लिए। और जब ए से सी के लिए चलेंगे तो प्रारंभिक वेग यू होगा, अंतिम वेग we not है, चली गई दूरी क्या है एस बटे दो, और त्वरण क्या है ए। तो हम लिख सकते हैं ए से सी के लिए we square बराबर U square plus two S, ये तो हमारा समीकरण है, इसमें मान रखते हैं। अंतिम वेग we not, प्रारंभिक वेग यू है, और त्वरण का मान जो हमने यहाँ से ज्ञात किया है वो मान हम यहाँ पर रख देते हैं V square minus U square by two S. तो ऐसा करने से हम देखेंगे एस से एस कट जाएगा और एक टू से ये टू कट जाएगा, और हमारे पास बचेगा we not square बराबर U naught, sorry U square plus V square minus U square by two. और इसको अगर हम हल करते हैं तो हमें दिखाई देगा ये आ जाएगा V square plus U square बटे दो। और अगर हमें we not चाहिए तो हम पूरे का वर्गमूल ले लें। ये है मध्य बिंदु पर कण की चाल। स्थिति याद रखना बिल्कुल एज it is आपको, तो ये रिजल्ट आप याद रखोगे तो ये एक तरीके से शॉर्टकट हो जाएगा कि किसी एक दी गई दूरी पर वेग में परिवर्तन u से v हो एक नियत त्वरण के अंतर्गत, तो मध्य बिंदु का वेग यही होगा। ठीक है, अगर मध्य बिंदु के अलावा किसी बिंदु का वेग पूछा जाए, मतलब कोई जरूरी नहीं है मध्य बिंदु एस बाई टू पर ही वेग पूछा जाए, हो सकता है एस बाई थ्री पर पूछता, तो फिर हमें हल करना पड़ेगा दोबारा से, और यहाँ पर जो दूरी एस बाई टू है उसकी जगह पर एस बाई थ्री या एस बाई फोर जो भी हमें गिवन होगा वो रखना पड़ेगा, और उसकी सहायता से एक नया रिजल्ट निकल करके सामने आएगा। अगला प्रश्न ये कह रहा है एक कण नियत त्वरण से गतिमान है, नियत त्वरण से गतिमान है, और यह भी नहीं बताया गया कि उसका प्रारंभिक वेग क्या है। जब कहा जाए कण विराम से चलना प्रारंभ करता है तब तो हमें उसका प्रारंभिक वेग शून्य पता होता है, लेकिन अगर ऐसा नहीं बोला गया है तो हमें प्रारंभिक वेग कुछ मानना पड़ेगा। यदि वह पहले दो सेकंड में दो मीटर की दूरी तय करे, मतलब एक कण इस तरीके से चल रहा है और मान लो उसका प्रारंभिक वेग u है और त्वरण a है, और इसने पहले दो सेकंड में जो दूरी तय की है ये दूरी है दो मीटर की, और वो a से चल करके इस b पर पहुँच गया, तथा चार सेकंड में, मतलब यहाँ से आगे के चार सेकंड में ये समय अंतराल चार सेकंड का है और इसमें दूरी तय की है उसने चौदह मीटर की। ये चौदह मीटर की दूरी तय कर ली और वो बिंदु सी पर पहुँच गया। तो हमें अभी तक जो यात्रा का समय हुआ है दो प्लस चार छह सेकंड का, हमसे कहा जा रहा है सात सेकंड के बाद, मान लो यहाँ पर सात सेकंड पूरे हुए और यहाँ पर उसका वेग ये ज्ञात करना है we seven, मतलब सात सेकंड के बाद का हमें वेग ज्ञात करना है कण का। ठीक है, तो पहले जो ए से बी और बी से सी की गतियों का अध्ययन करके हम u और a का मान निकाल पाए अगर, तभी हम यहाँ पर वेग ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर वेग निकालना है मतलब सात सेकंड के बाद समय और अंतिम वेग। तो प्रारंभिक वेग के सापेक्ष v is equal to u plus A T, इस इक्वेशन का, इस समीकरण का प्रयोग करके हम सात सेकंड पर वेग निकाल सकते हैं। तो लेकिन उसके लिए हमें क्या चाहिए? हमें प्रारंभिक वेग का मान चाहिए और हमें त्वरण का मान चाहिए। T तो हमें पता है सात सेकंड है। तो ये u और a का मान हमें जो पहले की कंडीशन दी है उनसे प्राप्त होगा। तो पहले हम a से b के लिए गति का अध्ययन करें। तो a से b के लिए कण का जो विस्थापन है वो दो है, दो मीटर का। प्रारंभिक वेग u है और समय दो सेकंड लग रहा है। तो गति का हमने दूसरा समीकरण का यहाँ प्रयोग किया है, s is equal to U T plus half A T square का। विस्थापन दो मीटर है, u का मान हमें नहीं पता, t दो सेकंड है, हाफ ए टी दो सेकंड का स्क्वायर। इसको हल करेंगे अगर बच्चों तो हमें क्या दिखाई देगा, टू बराबर two U plus two A, और इसमें से भी अगर हम दो दोनों तरफ से कॉमन लेकर के काट दें तो हमारे पास जो समीकरण दिखाई देगा वो ये कुछ दिखाई देगा, इधर आ जाएगा one is equal to U plus A. तो पहला समीकरण हमारे पास ये आ जाएगा one is equal to U plus A. दोबारा से अब हमें फिर से गति का दूसरा ही समीकरण प्रयोग करना है, लेकिन बी से सी के लिए अध्ययन करने के बजाय हम वापस पूरा अध्ययन करेंगे ए से लेकर के सी तक के लिए। ए से सी के लिए हम पूरा अध्ययन करें। तो ए से सी का अध्ययन करने में हमें क्या-क्या दिखाई देगा? हमें दिखाई देगा कुल विस्थापन कितना हो गया, सोलह मीटर, कुल समय कितना लग रहा है चार प्लस दो छह सेकंड, और कुल चली गई दूरी पता है, कुल समय पता है। हम एक समीकरण फिर से लिख दें ए से लेकर के सी के लिए विस्थापन सोलह मीटर, समय छह सेकंड लग रहा है, हाफ ए स्क्वायर। इसको अगर हम हल करेंगे तो इस समीकरण से हमें दिखाई देगा सोलह बराबर सिक्स you plus अट्ठारह ए, और इसको अगर हम एक बार दो से और भाग कर दें तो आठ बराबर तीन u plus nine ए, ये समीकरण दिख जाएगा हमें। अब एक समीकरण हमारे पास पहले से ये है, वन बराबर u plus ए, और एक समीकरण ये आया है। इन दोनों को आपस में हल करके हम u और a के मान निकालेंगे। ऐसा करने के लिए हम समीकरण, जो हमारा ये पहला समीकरण था, इस पहले समीकरण में हम तीन से मान लो गुणा कर लेते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा तीन गुणे एक, तीन you three ए, और फिर हम इसको इस समीकरण नंबर दो से घटा दें, इसको समीकरण नंबर तीन कह दें। तो घटाने पर हमें दिखाई देगा u cut जाएगा, पाँच बराबर आ जाएगा छह ए, और यहाँ से a का मान हमें मिल जाएगा पांच बटे छह, ए चूंकि त्वरण है मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो एक तो त्वरण का मान आ गया हमारा पांच बटे छह मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब इस त्वरण की सॉरी ए की सहायता से हम u का मान निकाल सकते हैं। वापस इस पहले समीकरण का प्रयोग करें तो वन बराबर लिखा हुआ है u, one बराबर है u plus ए, ए का मान रख दें पांच बटे छह, तो यहाँ से हमें u का मान मिल जाएगा एक माइनस पांच बटे छह, यानी कि एक बटे छह मीटर प्रति सेकंड। तो हमें u का मान पता चल गया एक बटे छह मीटर प्रति सेकंड, त्वरण का मान पता चल गया। अब इन दोनों मानों का प्रयोग करके हम सात सेकंड पर वेग ज्ञात कर लें, मतलब इस बिंदु को D कह दें। तो अब हम A से D के लिए अध्ययन करें। अंतिम वेग सात सेकंड पर वो v है जो हमें ज्ञात करना है, v seven लिख दें। प्रारंभिक वेग A पर कितना है, एक बटे छह का है, प्लस त्वरण का मान है पांच बटे छह और समय कितना लगा सात सेकंड। तो यह आ जाएगा हल करने पर छत्तीस बटे छह, यानी कि छह मीटर प्रति सेकंड। इसका मतलब है सात सेकंड पर कण का वेग छह मीटर प्रति सेकंड होगा। अगले प्रश्न पर आ जाए बच्चों। यहाँ पर दिया हुआ है 36 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से गति करते हुए ट्रक को ब्रेक लगा करके दो मीटर पर रोका जा सकता है। मतलब एक कोई ट्रक मान लो यू वेग से चल रहा है और ब्रेक लगन, ब्रेक लगाए जाए, ब्रेक का मतलब होगा मंदन, और ये मंदन क्या करता है, चाल को कम करता है। त्वरण को जब हम निगेटिव में कर देते हैं, मतलब गति के विरोध में जब त्वरण होता है तो उसको मंदन कहते हैं, और वो गति को कम करता चला जाता है। तो मंदन है मतलब माइनस ए, प्रारंभिक वेग u है और अंतिम वेग क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। मान लो तय की, तय की गई दूरी s है। तो अब हम यहाँ पर गति का अपना तीसरा समीकरण लगा दें। A से लेकर के इस b के लिए हम लिख सकते हैं v square बराबर u square plus two A S. ये गति का तीसरा समीकरण है, इसका प्रयोग कर रहे हैं हम। इसमें v क्या अंतिम वेग है, शून्य हो जाएगा। प्रारंभिक वेग u है, u square, त्वरण ऋणात्मक है तो माइनस टू ए एस। तो यहाँ से तय की गई दूरी s बराबर हमें दिखाई देगी u square बटे टू ए।
जो ट्रक में ब्रेक लगे हैं जिसके कारण जो मंदन उत्पन्न हुआ है वो मान नियत है अगर, तो हम देख सकते हैं तय की गई दूरी प्रारंभिक चाल के वर्ग के समानुपाती है। और ये बिल्कुल अच्छी तरीके से आप इसको कॉन्सेप्ट को समझ लें और इसको याद रखें। अब आगे कह रहा है ट्रक की चाल 36 किलोमीटर से अगर 72 किलोमीटर प्रति घंटा कर दी जाए, मतलब चाल को हम दुगना कर दें, तो हमें दिखाई दे रहा है चाल अगर बढ़ जाएगी, दुगनी हो जाएगी, तो विराम में आने में जो विराम में आने के पहले तक चली गई दूरी मेरे ख्याल से चार गुना हो जाएगी, ऐसा आपको दिखाई दे रहा होगा। हम प्रयोग कर सकते हैं S1 बटे एस टू बराबर you one square बटे you to square. जो प्रारंभिक दूरी है वो एस है, कितनी, दो मीटर, तो हम मान रख दें दो बटे एस टू का मान हमें ज्ञात करना है। प्रारंभिक चाल 36 थी, उसको यू कह दें तो अंतिम चाल बहत्तर है, मतलब उसकी दुगनी है। हम यहाँ पर टू you square लिख सकते हैं, एक बटे चार आ जाएगा और एस टू का मान आ जाएगा चार गुणे दो यानी कि आठ मीटर। जो ट्रक पहले किसी एक चाल के लिए 36 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल के लिए दो मीटर पर रुक रहा था, चाल जब बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा कर दी जाएगी तो वही ट्रक उतने ही मंदन के साथ आठ मीटर की दूरी पर जाकर के रुकेगा। इसी प्रश्न का एक दूसरा रूप है जिसमें यह दिया गया है एक कार you वेग से गतिमान है, ठीक है, चालक ट्रैफिक सिग्नल को देखकर ब्रेक लगा करके ए मंदन आरोपित करता है, तो रुकने से पूर्व कार के द्वारा तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। ड्राइवर का प्रतिक्रिया समय गिवन है, प्रतिक्रिया समय टी है। प्रतिक्रिया समय वह समय होता है जब कोई भी व्यक्ति किसी चीज को देखता है, मान लो कार चला रहा है तो वो उसने देखा सामने कोई आ गया या ट्रैफिक सिग्नल देखा, तो देखने और ब्रेक अप्लाई करने के बीच का जो समय अंतराल है उसको हम प्रतिक्रिया समय कहते हैं। और इस समय अंतराल में ब्रेक लगे नहीं है, मतलब आपने देखा है और अपनी प्रतिक्रिया देने जा रहे हो, ब्रेक लगाने के पहले जो भी समय अंतराल है उस समय अंतराल में कार या ट्रक जो भी है वो उस नियत चाल से चलता रहा होगा। तो यदि हम मान लें ए से लेकर के बी तक ये वो समयांतराल है जिसको हम प्रतिक्रिया समय कह रहे हैं, तो यहाँ पर गाड़ी यू चाल से चलती रही होगी और बी पर जो चाल यू थी यहाँ से ब्रेक लगना प्रारंभ हुए होंगे और एक मंदन के साथ अंतिम वेग शून्य हुआ होगा। तो हमें ये तय की गई दूरी ये तो पता है बी से लेकर के सी तक जो अभी हम लोगों ने निकाली है वो होती है you square बटे टू ए, और अगर इस दूरी की बात करेंगे तो एक नियत चाल से चली गई है तो ये दूरी हो जाएगी यू टी, दूरी बराबर चाल गुणे समय। तो इसका मतलब यह है कि अगर हम जिस क्षण उस व्यक्ति ने सिग्नल को देखा, प्रतिक्रिया समय के बाद ब्रेक लगे और कार रुकी, तो इतने में तय की गई कुल दूरी U T plus half U square बटे टू ए की होगी।
यहां पर एक प्रश्न दिया गया है, यदि एक कण नियत त्वरण के साथ विराम से गति आरंभ करे तो समष्टि औसत वेग और समय औसत वेग का अनुपात बताना है। हमें पता है कि अगर गति एक नियत त्वरण के साथ हो रही है तो वेग लगातार परिवर्तित हो रहा होगा। अगर त्वरण है तो वेग लगातार बढ़ रहा होगा। तो जब भी वेग परिवर्तनशील होता है तो औसत वेग निकालने का तरीका याद होगा, हम लोगों ने समाकलन का प्रयोग किया था, तो वही यहां पर हमें करना है। चूंकि त्वरण नियत है और विराम से चलना प्रारंभ किया गया था, तो विराम से चलने का मतलब है प्रारंभिक वेग शून्य रहा होगा। तो हम गति का अगर पहला समीकरण प्रयोग करें, v is equal to u plus A T, u का मान शून्य है तो v बराबर आ जाएगा ए टी। यहां पर वेग समय पर निर्भर कर रहा है, तो इस समीकरण की सहायता से हम समय औसत वेग निकाल सकते हैं। समय औसत वेग का फार्मूला हमें पता है, यहां पर एक बार लिख देते हैं। समय औसत वेग इंटीग्रेशन मतलब समाकलन v dt समाकलन dt का, और समांतराल जीरो से लेकर के t तक का हमें लेना है। बस यहाँ पर v का मान हमें रख देना है क्या, ए टी। तो v का मान ए टी रख करके a नियत है बाहर ले लेंगे, t का समाकलन करेंगे तो टी स्क्वायर बटे दो आएगा और नीचे dt का समाकलन करने पर t आएगा। यहाँ से हम देख सकते हैं t cut जाएगा और हमें मिलेगा ए टी बटे दो, और इसको हम v बटे दो लिख सकते हैं। V बराबर क्या था, ए टी। तो इससे हमें समय औसत वेग मिल जाएगा। अब अगर हमें समष्टि औसत वेग चाहिए तो हम जानते हैं v square बराबर होता है बच्चों u square plus two A S. U का मान तो शून्य है तो v square बराबर हो जाएगा टू ए एस, और यहां से हमें दिखेगा v बराबर रूट टू ए एस की घात एक बटे दो। ये हमें दिखाई देगा v का मान, जो कि दूरी s के साथ या विस्थापन कहते हैं s के साथ परिवर्तित हो रहा है। तो जब भी वेग विस्थापन के साथ परिवर्तित होगा तो औसत लिखने का formula v D S upon D S होगा, और यहां पर लिमिट्स जीरो से लेकर के s तक हमें लेनी पड़ेंगी। ठीक है, अब बस यहां पर v का मान रख देते हैं, इसमें जो रूट टू ए नियत है बाहर ले लेते हैं, तो रूट टू ए समाकलन के अंदर आ जाएगा s की घात एक बटे दो डी एस बटे डी एस। इसका अगर हम समाकलन करते हैं तो हमें क्या दिखाई देगा, रूट टू ए तो बाहर है, s की घात एक बटे दो है, इसका समाकलन करेंगे तो s की घात तीन बटे दो बटे तीन बटे दो आएगा, और यहाँ पर ds का समाकलन करने पर हमें s दिखाई देगा। तो ये आ जाएगा दो बटे तीन under root of two A, इसको यहां से काटेंगे तो s की घात एक बटे दो बचेगा, s की घात एक बटे दो, और ये हम देख सकते हैं root two A, root two A S की घात एक बटे दो किसके बराबर है, v के बराबर है, ये दिख रहा होगा। तो यहां पर हम इसको v लिख सकते हैं, यानी कि औसत वेग समय के साथ, समष्टि औसत वेग, सॉरी दूरी के साथ समष्टि औसत वेग का मान क्या आ गया, टू we by three. अब अगर हमें औसत चाहिए समष्टि औसत वेग बटे समय का औसत वेग बराबर आ जाएगा टू we by three बटे we by two. तो हम देखेंगे ये रेशियो अनुपात चार बटे तीन का आ जाएगा। यहाँ पर हम लोग अब बच्चों गतिकी में एक नए सेगमेंट पर आ जाते हैं जिसको हम कहते हैं ग्राफ। ग्राफ हमें हमेशा बहुत सारी जानकारी देता है। ग्राफ हमेशा जिन दो राशियों के बीच में ड्रॉ किया जाता है, बनाया जाता है, वो हमें बताता है किसी एक राशि के साथ दूसरी राशि किस तरीके से परिवर्तित हो रही है। किसी भी ग्राफ से हम लोगों ने बेसिक मैथ्स में सीखा होगा कि किसी भी ग्राफ से हम दो चीजें बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। पहला तो ये एक ढाल और दूसरा है क्षेत्रफल। किसी भी ग्राफ में ढाल या क्षेत्रफल हमें कोई एक नई भौतिक राशि के बारे में बताता है, ठीक है। हो सकता है कि किसी एक ग्राफ से हमें कोई ढाल ज्ञात करने पर एक नई राशि दिख रही हो, हो सकता है वो नई राशि हमारे किसी काम की हो, हो सकता है वो हम कहीं पर आगे प्रयोग ना करें। हो सकता है किसी ग्राफ के क्षेत्रफल की गणना करने पर हमें कोई एक नई भौतिक राशि मिले, या हो सकता है कोई एक ऐसी राशि मिले जिसका प्रयोग आगे ना हो। तो हमें यह भी देखना है कि किसी ग्राफ से ढाल या क्षेत्रफल निकालने पर हमें क्या मिलने वाला है, क्या वो आगे प्रयोग में आएगा, तो हम उसी पर फोकस्ड रहेंगे। जैसे हम यहां पढ़ने जा रहे हैं वीटी वक्र, यानी कि जब हम वेग और समय के बीच में ग्राफ ड्रॉ करेंगे, बनाएंगे, तो हम यहां से देखेंगे कि हमें क्षेत्रफल निकालना है कि हमें ढाल चाहिए या दोनों चाहिए। तो एक बात यहां पर क्लियर कर दें, वीटी ग्राफ में जब हम ढाल निकालते हैं तो वो ढाल हमें देगा वेग में परिवर्तन बटे समय, यानी कि ये हमें त्वरण के बारे में बताएगा, यानी कि इस वीटी ग्राफ से हमें ढाल चाहिए, हमें निकालना है। दूसरा, इस ग्राफ का जो क्षेत्रफल हम लोग निकालेंगे तो वो क्षेत्रफल हमें वेग और समयांतराल का गुणनफल देगा और इससे हमें मिलेगा विस्थापन या फिर दूरी। विस्थापन या फिर दूरी के बारे में हमें पता चलेगा। यह भी हमारे काम का है, इसका मतलब हमें यह भी निकालना है। इसका मतलब यह तय हो गया कि वीटी ग्राफ से हमें दोनों चीजें चाहिए होती हैं, ढाल भी चाहिए होती है और क्षेत्रफल भी चाहिए होता है। क्षेत्रफल की अगर बात करें तो किसी भी एक ग्राफ में जो क्षैतिज अक्ष होता है, जैसे यहां पर समय है, क्षैतिज पर, क्षैतिज अक्ष पर समय लिया गया है, तो समय अक्ष के ऊपर का जो क्षेत्रफल होता है वो धनात्मक और नीचे का जो क्षेत्रफल होगा वो ऋणात्मक होगा। तो यहां पर जो क्षेत्रफल A1 की बात करें तो A1 धनात्मक है और A2 क्या है, ऋणात्मक है। वेग और समय का जब क्षेत्रफल हम देख रहे हैं और एक क्षेत्रफल धनात्मक आया है और एक क्षेत्रफल ऋणात्मक आया है, तो निश्चित बात है कि जब इन क्षेत्रफलों को जोड़ा जाएगा चिन्हों के साथ, ये जो क्षेत्रफल है A2 ये ऋणात्मक आया है, जब इनको हम जोड़ेंगे चिन्हों के साथ तो हमें मिलेगा विस्थापन।
और जब हम इनके केवल परिमाणों को जोड़ेंगे तो हमें मिलेगी अदिश राशि यानी कि दूरी। विस्थापन हमें मिलेगा क्षेत्रफल को जोड़ने पर उसके चिन्हों के साथ, क्योंकि वो सदिश राशि है। और अगर हम क्षेत्रफलों के केवल परिमाण का योग करेंगे तो हमें अदिश राशि यानी कि दूरी मिलेगी। तो हमें यह बात ध्यान रखनी चाहिए। इस पर बेस्ड प्रश्नों के थ्रू हम चीजों को सीखने जा रहे हैं, ध्यान से समझते हैं। यहां पर दिया जा रहा है एक दी गई स्थिति में टी बराबर जीरो से नौ सेकंड तक कर्ण के द्वारा तय की गई दूरी एवं विस्थापन के मान बताने हैं। ठीक है, वीटी ग्राफ है, हमारे दिमाग में सीधा आना चाहिए कि वीटी ग्राफ का क्षेत्रफल हमें विस्थापन या फिर दूरी दे सकता है। अगर क्षेत्रफल सिर्फ धनात्मक होगा तो जो विस्थापन होगा, विस्थापन का परिमाण वही दूरी होगी। लेकिन अगर क्षेत्रफल हमें कुछ धनात्मक और ऋणात्मक दोनों दिखाई देंगे तो क्षेत्रफलों का योग चिन्ह के साथ हमें विस्थापन का परिमाण देगा और क्षेत्रफलों के परिमाणों का योग हमें दूरी देगा। तो हम देख लेते हैं, हमें यहां पर दिखाई दे रहा है ऊपर एक समलंब चतुर्भुज बन रहा है और नीचे एक यहां पर हमें त्रिभुज दिखाई दे रहा है, समकोण त्रिभुज। तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल का फार्मूला लगा दें तो हमें पता है एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग गुणे लंबवत दूरी। तो समांतर भुजाओं में तो एक भुजा ये दे रखी है आठ सेकंड की है, समांतर भुजाओं के योग में आठ, और दूसरा ये समांतर इसके भुजा है और इसका परिमाण क्या है चार, गुणे इनके बीच की लंबवत दूरी दस दे रखी है। तो इससे हमें ये पहला क्षेत्रफल मिल जाएगा और इसको अगर हम हल करेंगे साठ मीटर आ जाएगा। दूसरा जो क्षेत्रफल है वो समकोण त्रिभुज है, इसका अगर फार्मूला लगाएं तो एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई होता है। तो आधार में समय है एक सेकंड का और जो ऊंचाई है वो पांच की है, लेकिन चिन्ह कैसा है, ऋणात्मक का है। तो दूसरा क्षेत्रफल ए टू माइनस का दो दशमलव पांच आ जाएगा। तो अगर इन क्षेत्रफलों को हम चिन्हों के साथ, मतलब एक धनात्मक है एक ऋणात्मक है, जोड़ दें तो हमें विस्थापन मिलेगा और इनके परिमाण साठ और दो दशमलव पांच, बासठ दशमलव पांच हमें दूरी दे देगा। अगले प्रश्न पर आते हैं बच्चों। यहां पर अगले प्रश्न पर आने के पहले एक केस डिस्कस कर लेते हैं। इसमें दिया गया है वीटी ग्राफ है और वो ग्राफ कैसा दिखाई दे रहा है, हमें कर्व दिखाई दे रहा है। ठीक है, कर्व अगर कहीं है तो इसका मतलब किसी भी एक बिंदु पर अगर हम देखेंगे तो एक्स अक्ष के साथ जो बनने वाला कोण है थीटा, वो परिवर्तित हो रहा होगा और किसी एक जगह पर, किसी एक बिंदु पर जो एक्स अक्ष के साथ, एक्स अक्ष के साथ जो वक्र पर स्पर्श रेखीय दिशा में एक टेंजेंट अगर ड्रॉ करें, स्पर्श रेखा ड्रॉ करें, तो जो कोण हमें दिखाई देता है थीटा, उसका अगर हम टैन ले लें, टैन थीटा, तो ये टैन थीटा हमें इस पी बिंदु की ढाल बताएगा।
ढाल इस पी बिंदु की। और ये जो ढाल है वीटी ग्राफ की, वो हमें त्वरण बताता है, यानी कि पी बिंदु का जो त्वरण है वो टेन थीटा के मान से ज्ञात किया जा सकता है। यहाँ पर जो वीटी ग्राफ दिया गया है बच्चों वो कैसा है, समय अक्ष के समांतर है। समय अक्ष के समांतर होने का मतलब है कि समय के बढ़ने के साथ वेग क्या है, नियत है। ये बताता है वेग का मान कांस्टेंट है, मतलब नियत है। वेग अगर नियत होगा तो वेग परिवर्तन की दर, जिसको त्वरण कहते हैं, वो क्या होगा, शून्य हो जाएगा। या हम ऐसे भी कह सकते थे कि यहाँ पर जो थीटा का मान है वो शून्य है, तो tan theta tan zero zero, और ये त्वरण के बारे में बताएगा कि त्वरण का मान क्या हो गया है, जीरो हो गया है। अगले प्रश्न में, सॉरी अगले केस में यहाँ पर दिया गया है कि वेग और समय का ग्राफ एक सरल रेखा है जिसका समय अक्ष के साथ बनने वाला जो कोण है वो नियत है। इस कोण से हम क्या निकालते हैं, त्वरण, tan theta हमें त्वरण का मान देता है। कोण नियत है मतलब tan theta का मान नियत है, मतलब त्वरण नियत है। तो यहाँ पर जो वेग समय का ग्राफ दिया है ये बताता है कि वेग समय के साथ तो परिवर्तित हो रहा है लगातार, और परंतु वेग परिवर्तन की दर मतलब त्वरण नियत है और त्वरण धनात्मक है। दूसरा यहाँ पर जो अगला ग्राफ लिया गया है वो वेग का मान समय के साथ क्या हो रहा है, कम हो रहा है। ठीक है, वेग जब भी समय के साथ कम हो रहा होगा, इसका मतलब ग्राफ पर हमें दिखाई देगा कि जो कोण है वो कैसा होगा, ऋणात्मक होगा, मतलब क्षैतिज अक्ष के नीचे कोण बन रहा होगा जो कि ऋणात्मक होता है। कोण अगर ऋणात्मक है मतलब tan theta का मान ऋणात्मक है, मतलब त्वरण ऋणात्मक है। तो यहाँ पर त्वरण का मान ऋणात्मक है। त्वरण ऋणात्मक है लेकिन नियत है, क्योंकि ये थीटा और ये थीटा का मान समान है। थीटा का मान नियत है, इसका मतलब त्वरण नियत है, क्योंकि थीटा निगेटिव है इसलिए त्वरण निगेटिव है। वेग धनात्मक है, यहाँ पर नियत दर से वेग घट जरूर रहा है, लेकिन वेग अभी देखोगे इस समय अक्ष के ऊपर ही है, तो इसका मतलब क्या है, वेग धनात्मक है लेकिन लगातार कम हो रहा है। अगले केस में यहाँ पर दिया गया है वेग और समय का ग्राफ। इसमें बिंदु ए पर हम देखेंगे तो टेंजेंट जो ड्रॉ किया जाएगा वो कोण बता रहा है थीटा ए, और इस बिंदु पर जो कोण है वो थीटा बी है। थीटा बी का मान ज्यादा है थीटा ए से, यानी कि tan theta B का मान ज्यादा होगा tan theta A से। इसका मतलब ये है वीटी ग्राफ में tan theta में त्वरण बताता है, त्वरण बी पर ज्यादा है त्वरण ए की तुलना में, मतलब त्वरण यहाँ पर क्या, कैसा है, नियत नहीं है, त्वरण परिवर्तनशील है और त्वरण लगातार बढ़ रहा है।
यहाँ पर दिया गया है ग्राफ, ये था एक कॉन्केव ग्राफ था, कॉन्केव अप मतलब एक तरीके से हम कह सकते हैं ऊपर की तरफ उठा हुआ अवतल ग्राफ है ये, और यहाँ पर अवतल है नीचे की तरफ। तो हम इस बिंदु ए पर देखें, जो कोण थीटा ए है उसकी तुलना में इस बी बिंदु पर जो कोण है वो कम हो गया है, यानी कि थीटा बी का मान कम है थीटा ए से, तो हम कह सकते हैं त्वरण बी पर कम होगा त्वरण ए से। लेकिन अभी कोण धनात्मक है, कोण क्षैतिज अक्ष के ऊपर ही बन रहा है, तो कोण धनात्मक है तो त्वरण भी धनात्मक होगा। त्वरण जब भी धनात्मक है तो वो वेग के मान को लगातार बढ़ा रहा होगा, ठीक है। तो वेग कैसा है, बढ़ रहा है, लेकिन त्वरण कम हो रहा है। इस ये ग्राफ हमें ऐसा बताता है। यहाँ पर एक प्रश्न लिया गया है, इसमें यह कहा जा रहा है सरल रेखा के अनुदिश गतिशील कण के लिए वेग और समय का ग्राफ दिया गया है, कुछ कथन दिए गए हैं और इसमें हमें पता करना है कौन सा कथन सत्य है और कौन सा असत्य है। ऐसा करने के पहले हम ये देख लें कि ये वेग और समय का ग्राफ है। T बराबर जीरो पर वेग का मान कुछ धनात्मक है, फिर वेग लगातार कम हो रहा है। वेग जब भी कम हो रहा है तो हमें देखना पड़ेगा एक्स अक्ष के साथ जो कोण बन रहा है क्या वो कोण नियत है, चूंकि ये सरल रेखा है तो कोण भी नियत है, और नीचे की तरफ बन रहा है तो थीटा कैसा होगा, निगेटिव होगा। इसका मतलब जो त्वरण होगा, त्वरण कैसा होगा, ऋणात्मक होगा, निगेटिव होगा, लेकिन नियत रहेगा। तो यहाँ से हमें कुछ चीजें समझ में आ रही हैं। अब स्टेटमेंट्स पर आते हैं, देखते हैं क्या स्टेटमेंट दिया है। P से Q तक त्वरण धनात्मक है, तो त्वरण धनात्मक है नहीं, तो ये गलत हो गया। Q से R तक त्वरण धनात्मक है, ये भी गलत हो गया। त्वरण चूंकि <clears throat> वेग का मान लगातार कम होता चला जा रहा है, या कह दो क्षैतिज के साथ जो कोण बन रहा है वो हमेशा क्या है, ऋणात्मक है, तो त्वरण ऋणात्मक होगा। P से Q तक त्वरण नियत है, ये बिल्कुल सही है, चूंकि ये वेग समय का ग्राफ एक सरल रेखा है, सरल रेखा स्ट्रेट लाइन होने का मतलब है त्वरण का मान नियत होगा, और चूंकि कोण ऋणात्मक है तो त्वरण कैसा है, ऋणात्मक होगा। तो यहाँ पर त्वरण का मान नियत है और बिंदु Q पर हमें दिखाई दे रहा है वेग का मान हो गया है शून्य, तो यही लिखा है बिंदु Q पर कण क्षणिक विराम में आता है, ये भी सही है। तो इसका मतलब ये दो स्टेटमेंट सही है और शुरुआत के दो स्टेटमेंट गलत हैं। यहाँ पर दिया जा रहा है यदि एक कण विराम से गति करना प्रारंभ करे एक नियत त्वरण से टी समय चलने के बाद अगले एट टी समय तक नियत वेग से चले, अगले टी समय तक नियत मंदन रहे और फिर वो विराम में आ जाए, तो इस दौरान अधिकतम वेग अगर 60 मीटर प्रति सेकंड का है तो हमें औसत वेग का मान ज्ञात करना है।
हम जानते हैं औसत वेग हमेशा कुल विस्थापन बटे कुल समय से ज्ञात किया जाता है। तो वेग और समय का ये ग्राफ है, अगर इसका हम ये क्षेत्रफल पूरा निकाल दें तो ये हमें विस्थापन दे देगा और समय हमें दिख ही रहा है, कुल समय कितना है, यहाँ से यहाँ तक टेन टी का कुल समय है। तो अगर हम इसका क्षेत्रफल निकालें तो ये समलंब चतुर्भुज बन रहा है, तो इसका क्षेत्रफल देखेंगे एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग, ये दस टी और ये है आठ टी, तो अट्ठारह टी गुणे लंबवत दूरी साठ की बटे समय टेन टी। ऐसा हल करने के बाद हमें दिखाई देगा औसत वेग का मान चौवन मीटर प्रति सेकंड आ रहा है। यहाँ पर दिया गया एक प्रश्न, यदि एक कण विराम से नियत त्वरण के साथ गति करते हुए एस दूरी तय कर नियत वेग से दो टू एस दूरी तय करने के बाद नियत मंदन से थ्री एस दूरी तय कर विराम में आ जाए, मतलब पहले एक नियत त्वरण के साथ चला है एस दूरी, फिर नियत वेग के साथ चला है टू एस दूरी, और फिर एक नियत मंदन के साथ थ्री एस दूरी तय करके वो विराम में आ गया है। तो हमें ज्ञात करना है औसत वेग और अधिकतम वेग का अनुपात। अधिकतम वेग तो हमें दिखाई दे रहा है कि यात्रा में उसका अधिकतम वेग कितना है, we not. तो इसका मतलब हमें एक बार बस औसत वेग ज्ञात करना है, और औसत वेग निकालने के लिए हमें कुल विस्थापन बटे कुल समय चाहिए होता है। विस्थापन तो हमें दिखाई दे रहा है थ्री एस, टू एस और एस, यानी कि सिक्स एस का कुल विस्थापन हुआ है। तो औसत वेग निकालने के लिए औसत वेग कुल विस्थापन तो सिक्स एस का है बटे कुल समय चाहिए। कुल समय में आ जाएगा बच्चों T one plus T two plus T three. अब टी वन का मान हमें यहाँ से दिखाई देगा। ये वेग और समय का ग्राफ है। वेग और समय का ग्राफ का जो क्षेत्रफल होता है वो हमें चली गई दूरी के बारे में बताता है। तो हम लिख सकते हैं इसका क्षेत्रफल, अगर हम लिखें क्षेत्रफल पहले पार्ट का, तो क्षेत्रफल हो जाएगा एक बटे दो आधार गुणे लंब, और ये क्षेत्रफल एस के बराबर है, तो एस बराबर आ जाएगा, यहाँ से अगर टी वन निकालना चाहें तो टू एस बटे we not बराबर हो जाएगा टी वन, ये क्षेत्रफल एस के बराबर था, तो यहाँ से टी वन का मान ज्ञात हो जाएगा। इसी तरीके से यहाँ से हम टी टू का मान निकालेंगे, इसका जो क्षेत्रफल है वो टू एस के बराबर होगा, तो टू एस बराबर हो जाएगा लंब, लंबाई टी टू है गुणे चौड़ाई we not कहते हैं, तो यहाँ से टी टू का मान आ जाएगा टू एस बटे we not. इसी तरीके से इस क्षेत्रफल से हम टी थ्री का मान निकालेंगे, ये थ्री एस बराबर हो जाएगा एक बटे दो आधार गुणे लंब we not, तो टी थ्री का मान आ जाएगा यहाँ से सिक्स एस बटे we not. ये T one T two T three के मान हम रख दें तो हम देखेंगे औसत वेग का मान आ जाएगा सिक्स एस बटे ये T one T two T three के मान है। और यहाँ पर हम इसको देखेंगे जो ये we not है, ये we not यहाँ से हट करके ऊपर पहुंचेगा और we not को हम वी एवरेज के साथ यहाँ डिवाइड कर सकते हैं, तो हमें दिखाई देगा दाहिने पक्ष में तीन बटे पांच। ये we not ही क्या है, ये अधिकतम वेग है, तो इससे हमें औसत वेग और अधिकतम वेग का अनुपात ज्ञात हो जाएगा।
अगला प्रश्न जो यहाँ पर लिया गया है बच्चों, इसमें कह रहा है, यदि एक कण विराम से गति आरंभ कर नियत त्वरण अल्फा से गति करे, तत्पश्चात एक नियत मंदन बीटा से गति करे और विराम में आ जाए, मतलब पहले विराम से चला एक त्वरण के साथ, मतलब वेग लगातार बढ़ रहा होगा, और फिर मंदन आ गया तो वेग लगातार कम हो रहा होगा। तो जहाँ मंदन प्रारंभ होगा उस समय के जस्ट पहले कण का वेग क्या होगा, अधिकतम वेग होगा। यात्रा में लगा कुल समय टी हो तो यात्रा के दौरान महत्तम वेग ज्ञात करना है। तो इसका अगर हम ग्राफ देखें वेग और समय का, तो पहले टी वन समय में त्वरण की वजह से लगातार वेग बढ़ता बढ़ता मान लो v अधिकतम तक पहुँचा, v max, और उसके बाद अगले टी टू समय में मंदन के कारण वेग का मान घटते घटते शून्य हो गया। V max का मान हमें ज्ञात करना है और यात्रा का कुल समय हमें पता है कैपिटल टी है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं अल्फा चूँकि त्वरण है तो हम यहाँ पर पहले भाग के लिए, इस वाले भाग के लिए त्वरण हमें ढाल से मिलता है, तो हम लिख सकते हैं त्वरण अल्फा बराबर हो जाएगा लंब बटे आधार, यानी कि V one sorry V max बटे टी वन। तो हम यहाँ से टी वन का मान निकाल सकते हैं वी मैक्स बटे अल्फा। इसी प्रकार इस दूसरे त्रिभुज से बीटा जो मंदन है, बीटा बराबर हो जाएगा लंब बटे आधार, यानी कि वी मैक्स बटे टी टू। हम यहाँ से टी टू का मान निकाल लें तो वी मैक्स बटे बीटा। अब ये टी वन और टी टू के मान को जोड़ दें अगर, तो हमें कुल यात्रा का समय जो कैपिटल टी है वो मिल जाएगा। हमें पता है कैपिटल टी बराबर T one plus T two है, और दोनों को जोड़ने के बाद जब इसको हम हल करेंगे तो हमें वी मैक्स की वैल्यू मिल जाएगी, जो कि यात्रा का अधिकतम, यात्रा के दौरान अधिकतम प्राप्त किया गया वेग है। अगर बच्चों हमें यह पता करना हो कि कुल ऐसा करने में कुल कितनी दूरी तय की गई है या कुल विस्थापन कितना हुआ है, तो हमें पता है इस त्रिभुज का अगर हम क्षेत्रफल निकालें, वीटी ग्राफ है, तो क्षेत्रफल हमें कुल विस्थापन दे देगा और वो कुल विस्थापन हो जाएगा एक बटे दो, ये समय लगा है टी, एक बटे दो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है एक बटे दो लंब बटे आधार, लंब गुणे आधार, तो उसके आधार पर हम ये कह सकते हैं एक बटे दो आधार में टी हो जाएगा और लंब में वी मैक्स हो जाएगा। वी मैक्स का मान यहाँ पर रखें तो कण के द्वारा चली गई कुल दूरी हमें प्राप्त हो जाएगी। और अगर कुल दूरी प्राप्त हो गई है और कुल समय पता है, एक समय लाकर यहाँ भाग कर दें तो इससे हमें औसत वेग भी यात्रा के दौरान कण का क्या होगा वो पता लग जाएगा। तो औसत वेग का मतलब कुल विस्थापन बटे कुल समय। ये जो हमारे रिजल्ट्स हैं बच्चों, इनको आपको एक स्टैंडर्ड केस समझ करके याद रखना चाहिए। They are very important results for you for the numerical purpose.
यहां पर एक प्रश्न लिया गया है, एक कण सरल रेखीय पथ पर वेग t minus two mod, यहां पर मॉड लगा दिया गया है। मॉड का मतलब सिर्फ ये होता है बच्चों की इस मॉड के अंदर जो भी लिखा गया है उसकी चाहे धनात्मक या ऋणात्मक कोई भी मान होगा, जब मॉड के बाहर मान लिखा जाएगा तो सिर्फ हम धनात्मक मान ही लेंगे। मॉड का मतलब सिर्फ ये होता है। तो प्रथम चार सेकंड में तय की गई दूरी बतानी है। तो अगर हम इसका वीटी ग्राफ बनाएं, इसके मॉड का मतलब जो वेग का समीकरण दिया है उसका मॉड लगा हुआ है, तो इसका ग्राफ अगर बनाएंगे तो t बराबर जीरो अगर यहां रखें तो वेग का मान आएगा माइनस दो इस मॉड के अंदर, लेकिन जब हम बाहर लिखेंगे तो वेग का मान हमें धनात्मक प्लस दो लेना पड़ेगा। तो t बराबर जीरो पर हम देख सकते हैं वेग का मान क्या है, दो है। T बराबर यहां पर दो सेकंड रखेंगे, t बराबर दो सेकंड पर वेग का मान क्या आ जाएगा, शून्य, वो शून्य दिख रहा है। T बराबर तीन सेकंड पर अगर हम देखेंगे तो यहां पर धनात्मक मान मिलेगा वन का, और t बराबर चार सेकंड तक हमें अध्ययन करना है तो यहां पर चार रखें तो t बराबर चार पर वेग का मान हमें मिल जाएगा दो। यानी कि हम देखेंगे दो सेकंड के पहले और बाद का जो ग्राफ है वो सिमेट्रिक होगा, सममित होगा। अब हमें तय की गई दूरी ज्ञात करनी है, तो वीटी ग्राफ में दूरी निकालने के लिए हमें ये क्षेत्रफल निकाल करके जोड़ देना है। तो अगर हम देखेंगे इस भाग का क्षेत्रफल ए वन हाफ आधार दो गुणे ऊंचाई दो, यानी कि ये दो मीटर आ जाएगा। इसी प्रकार इस भाग का क्षेत्रफल ए टू भी दो मीटर आएगा, तो कुल तय की गई दूरी हो जाएगी चार मीटर की। यहां पर एक प्रश्न लिया गया है, इसमें कह रहा है एक्स अक्ष के अनुदिश गतिशील कण की स्थिति निम्न प्रकार है। हमें प्रथम दो सेकंड में विस्थापन और तय की गई दूरी ज्ञात करनी है। तो यहां पर जो हमें x का समीकरण दे रखा है, अभी हमने देखा कि अगर हम एक तरीके से वेग का समीकरण निकाल लें और ग्राफ बना लें तो दूरी और विस्थापन निकालना हमारे लिए बहुत आसान हो जाता है। तो हम इस समीकरण को जो लिखा है x बराबर two minus three t square plus six t, इसका एक बार अवकलन कर दें समय के साथ तो हमें वेग मिल जाएगा। तो वेग बराबर हम लिख सकते हैं बच्चों d x by d t, और इससे हमें दिखाई देगा zero minus six t plus six, यानी कि वेग का समीकरण सिक्स माइनस सिक्स टी हमें दिखाई दे रहा है। ये समीकरण एक सरल रेखा को निरूपित करता है। तो जब हम इसका ग्राफ बनाएंगे वेग और समय का, तो हमें क्या दिखाई देगा, दो सेकंड के लिए ही देखना है हमें। तो ये वेग का समीकरण है, t बराबर जीरो अगर इस समीकरण में रखेंगे तो वेग का मान छह हमें दिखाई देगा, और t बराबर वन सेकंड पर वेग का मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, और t बराबर जब हम दो सेकंड यहां पर रखेंगे तो वेग का मान माइनस छह आ जाएगा। तो इसका मतलब सिर्फ हमें दो सेकंड के लिए ये ग्राफ सामने हमारे हैं।
अब हमें यहाँ पर तय की गई दूरी और विस्थापन देखना है। तो हमें दिखाई दे रहा है कि वेग और समय ग्राफ का ये क्षेत्रफल जितना है, ये दूसरा क्षेत्रफल उतना ही है, लेकिन ये ऋणात्मक है और ये धनात्मक है। तो विस्थापन का मान तो शून्य हो जाएगा, क्योंकि विस्थापन निकालने के लिए हमें क्षेत्रफलों को जोड़ना होता है चिन्ह सहित। तो इसका अगर हम क्षेत्रफल देखें, ए बराबर एक बटे दो, आधार एक है, ऊंचाई छह है, तो ये तीन मीटर आ जाएगा। और इस ए टू का मान, इसको अगर हम ए टू कह दें, ये ए वन कह दें, तो ए टू का मान अगर हम देखेंगे तो ये आ जाएगा माइनस तीन मीटर। तो इसका मतलब ये है कि विस्थापन की बात करेंगे अगर, तो वो तो शून्य हो जाएगा, और तय की गई दूरी निकालनी है तो क्षेत्रफल जो निकल करके आए हैं उनके परिमाणों को हमें जोड़ देना है, यानी कि तीन प्लस तीन छह मीटर का कुल तय की गई दूरी हो जाएगी।